मूली के प्राठे बहुत आसान तरीके से बनाओंगी और बहुत टेस्टी बनेंगे इंशाला जो चीजें में चाहिए होंगी यह एक किलो मूली इसको मैंने मोटा मोटा कश करके रखा है अपने बरी कश नहीं करना मोटा कश करने एक किलो मूली लेके पहले मैं इसको दो लिया दोने के बाद आपने चील के कश करने इसके इलावा स्पाइसिस में जाएंगे नमक हल्दी पाउडर धनिया पाउडर और पेस्ट एक टीसपून हम इसमें शामिल करेंगे इसके लावा सबस धनिया एक टिमाटर कश करके डालेंगे सबस प्यास उसको मैंने चॉप करके रखा है सबस मेचे चार चॉप की वी है मैंने और इसके लावा यह लीव मैं आपको दिखाती जो मूली के अंदर दर्मयान में सबसे हों यह बड़ पत्तों के अंदर यह पतते हम इसको भी इसमें शामिल करेंगे मैं इसलिब चॉप करके नहीं रखा ताकि आपको दिखाती हमाटर करके आपको टेस्ट अच्छाएगा इसके लावा थाफ कॉप कॉर्किद itar करेंगे तो बनाना स्टर्ट करते कि इन अ कि आपको दिखाएते मूली के पते उसको मैं अच्छे से चॉप कर लेती हूँ इनक Panic शॉप करना है क्योंकि मूली के पते सखत होते हैं और नर्ब नहीं होते हैं इससे इसका टेस्ट अच्छा हैगा फैस 라य काई मैं सारी मूली और सबस प्यास जो चॉप करके रखे थे उसको शामिल कर दूंगे सबस धिनिया भी मैं नहीं डाल रही चॉप करके मैं रखे हैं उसको बाद में शामिल करेंगे जो पत्ते हमने चॉप करके रखे थे मूली के वह भी शामिल कर देंगे टिमाटर को मैंने कश्प कर लिए उसक आपने कश करके टिमाटर डालने, चॉप करके नहीं डालने, ताकि टिमाटर का छिलका ना आए मैं कश करने का तरीका अक्सर रेसिपी में पहले आपको बता चुकी हूँ नसादर का पेस्ट एक टीस्पून डालेंगे और साथ ही सारे स्पाइसिज हम इसके अंदर शामिल कर लेंगे समझ मिर्चे मैंने चार फाइन चॉप करके डाली थी अब इसमें मैंने दो टीस्पून कुटी लाल मीच डाल रही हूँ आपने लाल मीच पाउडर नहीं डालना कुटी लाल मीच डालेंगे मिर्च और नमक आप कम जादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के मताबिक एक टीस्पून धनिया पाउडर हाफ टीस्पून से भी कम हम हल्दी पाउडर शामिल करेंगे इसकंदर और तक्रीबन मैं अपने टेस्ट के मताबिक तक्रीबन दो टीस्पून लेवल नमक डाल रही हूँ आप अपने कम जादा कर सकते हैं टेस्ट के मताबिक हाफ कप को गॉयल डाल दिया मैंने तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे एक किलो मूली ती जिनको मैंने कष किया वा था एक बड़े साइस का टेमाटर उसको मैंने कष करके के शामल कि है इसके अलावा तक्रीबन हाफ का पाप कह सकते हैं चौपकी वह सबसप्यास और इसके लावा वन टीज पून रसनदर का पेस्ट दो टीज पून कुटी लाल मिच हाफ टीज पून धनिया पॉडर हाफ टीज सुपून से भी कम हल्दी पौडर और अमक आपने टेस्ट के मताबिक डालेगा इसके लाब हाफ काफ कुकिंग ओयल डाले तमाम चीजों के अच्छे से मिक्स करके मैं कवर कर दूँगी ताकि अपने पानी में मुली गल जाए जब गल जाएगा तो हम बुनाई करेंगे अच्छे से मिक्स हो जाए तो मैं कवर करके रख दूँगी इसको बहुत ही असान और बहुत टेस्टी रेसिपी है कि तुमाव चीज़े मिक्स हो चुकी है इसको कवर करके मैं गलने के लिए रख देती हूं यह तक्रीबन 20-25 मिन्ट मैं इसको कवर करके रख दिया था और यह हमारी मूली तक अपना पानी छोड़ा वे इसको अच्छे से हम इसकी बुनाई करेंगे मूली को बहुत ज्यादा आपने सॉफ्ट नहीं करने थोड़ा हलका करण्चिस में आना चाहिए सिर्फ 20 मिन्ट मैंने इसको कवर करके रखा था आप अच्छे से बुनाई करेंगे ताकि जितना पान पानी मूली का है इसके अंदर वो सारा खुश्क हो जाए क्योंकि लसंद्र का पेस्ट हमने इसी तरह शामिल किया था पहले हमने इसकी बुनाई नहीं की थी ताकि अच्छे से बुनाई भी हो जाए त्माव स्पाइसिस की और पानी भी खुश्क हो जाए मैं तेजा करके ब बुन चुकिए अब इसमें सारा सबस धनिया मैंने शामिल कर दिये सबस धनिया पहले मैं इस नीडिन डाला ताकि बाद में इक तो इसकी लुक भी अच्छी आएगी और फ्लेवर भी अच्छा आएगा शुरू में अपने धनिया शामिल नहीं कर लें अच्छे से मिक्स करे मैं और बलन चुके के आप मैंने नौर्मल जासे निगे कव मूली करते ही बनाएंगी समधकी 9 निकाल के रख लिया 서 मूली का यह ठंडा हो चुक है अब हम रोटी बनाना स्टार्ट करते हैं आप ने एक चीज का ख्यार रखना है कि अच्छा स्पाइसी बनाईएगा क्योंकि जब रोटी के अंदर डालें तो स्पाइसी थोड़े काम हो जाते हैं तो तक अच्छा स्पाइसी प्राठा बनें लिंग करेंगे तो अच्छे से फ्लेवर आएगा ताकि रोटी बिल्कुल बरीक होनी चाहिए यह एक साइस के मैंने चार पेड़े बना लिए दो पेड़ों से एक रोटी बनेंगी बनाना स्टार्ट करते हैं इसको मैं बेल लेती हूं रोटी आपने बिल्कुल पतली बेल नहीं है पेड़ा आप छोटा लेंगे तो ही आपकी रोटी बारीक बेली जाएगी कोई अगर बहुत मोटी रोटी हो तो इसमें फिलिंग का मज़ा नहीं आता है कोई भी फिलिंग वाला प्राठा बना रहे हो तो दये में दो रोटी को कि रखटे है ये दिखें दो रोटी है मैंने बेल के र खी है dik к t Initiative फ्ल करेंगे उसके बाद थोड़ा सा और सको बेल नेंगे को अच्छे से मिसाला डालेंगी कि साल अच्छे से कवर कर देंगे आलू की रोटी जो मैंने आलू का प्राठा बनाया था वो थोड़ा डिफरेंट तरीके से था इसको तरीके से नहीं अंदर फोल्ड किया जाता क्योंकि जो मूली का मसाला होता है थोड़ी नमी होती है सारा अच्छे से मैंने मसाला लगा दिये अब दूसरी रोटी को उपर रखेंगे और साइडों से किनारों को अच्छे से सील कर लेंगे अच्छे से दबा के आप सील कर लीजेगा अच्छे से दबा के सील करें ताकि मसाला बाहर ना आए हलका सिस्कौर में बेल लूँगी हलका साटा लगा के और बेलेंगे तके मजीद पतली हो जाए रोटी देखे आपको नजर आ रहोगा कि कितनी बारीक रोटी बेल ली वी है और मसाला आपको फील हो रहोगा देखने में नजर आ रहा है उपर से बिल्कुल पतली रोटी होनी चाहिए इस चीज़ का आपने खास ख्यार रखने एक हमसाला हलका का नजर आ रहा है बिल्कुल बारीक रोटी बेली है मैं ठीक है तवा गरम किया इसको हम पकाते हैं हलका से हाथ पर दुबारा मैं रोटी को थोड़ा जाड रही हूं ताक्कि और मजीद पतली हो जाए तवा मैंने गरम करके रखा वा था यह कितनी बारीक रोटी है ठीक है आपने इस चीज़ के मैं बार बार अक्सर हर रेसीपी में बास रिपीट करती हूं ताकि आपको लेते हैं पूरी पूरा तरह से नहीं पका कि अलटे रोटी को हाफ डान हो जाए तो उसको हम उल्टेंगे थोड़ा से पके तो हम पलट देंगे आप दुबारा पलट किसको मैं गी लगाऊंगी रोटी के अंदर हमने ऑईल क्योंकि जैसे आलू के प्राठे मैंने आपको ब अब रोटी को मैंने उलट दिये इस पर घी लगाके दुबारा पलट देंगे देंगे हाफ डान वियत मैं इस पर घी लगा दिये पूरी पका कि अपने घी नहीं लगाना है खाल कि आग पर इसको पकाएंगे आग तेज नहीं रखनी ताकि अच्छे से आपका प्राठे का क हमेशा जो भी प्राठा बने हलकी आग पर बनाया करें ताकि कलर अच्छा है और अच्छा क्रिस्पी प्राठा बने यह देखे किता खुबसूरत कलर आया है रोटी का मैं इसको स्लो हीट पर आराम रम से पका रही हूँ यह रोटी रेडी हो चुकी है एक रोटी और में बनाऊंगी और डिश करोट करके आपको दिखाती है यह देखें मूली के अपराठे मारे रेडी हो चुकी है इसको मैंने ग्रीन चटनी के साथ सर्व किये आप चाहें तो दही के साथ भी सर्व कर सकते हैं यह देखें मैं आ अच्छे से बरके मसाला लगाने, उमीद आपको सारी रेसिपी अच्छे से समझ आगी होगी, आप जरूर ट्राइ किजेगा, आपको पसंद आएगी, पसंद आए तो लाइक करें और प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलेगा, बहुत शुक्रिया, अल्लाहाफेज अच्छे से बर्टाइब करें आपको सारी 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 आपको सा